नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का कोहली क्लासेज में। तो आज हम लोग देखेंगे NCERT सीरीज में class 8 का पहला चैप्टर कैसे, कब और कहाँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। ब्रिटिश काल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, हिंदुस्तान के नक्शे तैयार करने का कार्य रॉबर्ट क्लाइव ने जेम्स रेनेल को दिया था। दूसरा कथन, रॉबर्ट क्लाइव भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था। तीसरा कथन, भारत का अंतिम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन था। तो उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? तो उपयुक्त में से पहला और जो तीसरा वो कथन सही दिया गया है, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। व्याख्या देखेंगे। कथन जो फर्स्ट है सही है, क्योंकि रॉबर्ट क्लाइव ने जेम्स रेनेल को हिंदुस्तान के नक्शे तैयार करने का काम सौंपा था। भारत पर अंग्रेजों की विजय के समर्थक रेनेल को वर्चस्व स्थापित करने की प्रक्रिया में नक्शे तैयार करना महत्वपूर्ण लगता था। और वैरेन हेस्टिंग्स 1773 में गवर्नर जनरल बना था, जो कि भारत का पहला गवर्नर जनरल था, जबकि रॉबर्ट क्लाइव बंगाल का गवर्नर था, था। जो दूसरा कथन है वो गलत है। और भारत का अंतिम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन था। कथन हो गया आपका तीसरा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 2, a history of British India नामक पुस्तक निम्नलिखित में से किसके द्वारा लिखी गई है? तो a history of British India नामक पुस्तक ये जो लिखा गया है जेम्स मिल के द्वारा लिखा गया, जेम्स मिल के द्वारा। देखेंगे इसका व्याख्या। 1817 में स्कॉटलैंड के अर्थशास्त्री और राजनीतिक दार्शनिक जेम्स मिल ने तीन विशाल खंडों में a history of British India नामक पुस्तक लिखी। इस किताब में उन्होंने भारत के इतिहास को हिंदू, मुस्लिम और ब्रिटिश इन तीन कालखंडों में बांटा था। मिल को लगता था कि सभी एशियाई समाज सभ्यता के मामले में यूरोप से पीछे है और ब्रिटिश शासन भारत को सभ्यता की राह पर ले जा सकता था। मिल ने तो यहाँ तक का सुझाव दिया था कि अंग्रेजों को भारत के सारे भूभाग पर कब्जा कर लेना चाहिए ताकि भारतीय जनता को ज्ञान और सुखी जीवन प्रदान किया जा सके। वह मानता था कि अंग्रेजों की मदद के बिना हिंदुस्तान प्रगति नहीं कर सकता। क्वेश्चन नंबर 3 देखेंगे। अंग्रेजों द्वारा सरकारी रिकॉर्ड्स को संभाल कर रखने के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो अंग्रेजों द्वारा जो सरकारी रिकॉर्ड को संभाल कर रखने के संदर्भ में निम्नलिखित कथन है उस पर हमें विचार करना है। पहला कथन है, अंग्रेजों द्वारा महत्वपूर्ण दस्तावेजों को बचाकर रखने के लिए अभिलेखागार और संग्रहालय जैसे संस्थान बनाए गए। यह हो गया फर्स्ट कथन। दूसरा कथन है, प्रत्येक सरकारी विभाग की कार्यवाहियों के दस्तावेजों की सावधानीपूर्वक नकलें बनाई जाती थी, जिन्हें खुशनवीसी के माहिर लिखते थे। तो प्रत्येक सरकारी विभाग की कार्यवाहियों की दस्तावेजों की सावधानीपूर्वक नकलें बनाई जाती थी, जिन्हें खुशनवीसी के माहिर लिखते थे। अंग्रेजी शासन द्वारा तैयार किए गए सरकारी रिकॉर्ड्स इतिहासकारों का एक महत्वपूर्ण साधन होते हैं। तो उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो उपयुक्त में से तीनों कथन सही हो जाएगा, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। व्याख्या देखेंगे। अंग्रेजों को लगता था कि तमाम अहम दस्तावेजों और पत्रों को संभाल कर रखना जरूरी है, लिहाजा उन्होंने महत्वपूर्ण दस्तावेजों को बचाकर रखने के लिए अभिलेखागार और संग्रहालय जैसे संस्थान बनाए। उन्नीसवीं सदी की शुरुआत में प्रशासन की एक शाखा से दूसरी शाखा के पास भेजे गए पत्रों और ज्ञापनों को आप आज भी अभिलेखागारों में देख सकते हैं। उन्नीसवीं सदी के शुरुआती सालों में इन दस्तावेजों की सावधानीपूर्वक नकलें बनाई जाती थी, उन्हें खुशनवीसी के माहिर लिखते थे। अतः कथन जो पहला और दूसरा वो सही है। और खुशनवीसी के, खुशनवीसी या सुलेख नवीस ऐसे लोग होते हैं जो बहुत सुंदर ढंग से चीज़ों को लिखते हैं। कथन तीसरा भी सही है, क्योंकि अंग्रेजी शासन द्वारा तैयार किए गए सरकारी रिकॉर्ड इतिहासकारों का एक महत्वपूर्ण साधन होते हैं। अंग्रेजों को मान्यता अंग्रेजों को मान्यता थी कि चीज़ों को लिखना बहुत महत्वपूर्ण होता है। तो ये जो फर्स्ट चैप्टर था इसमें से मात्र इसमें तो मात्र तीन क्वेश्चन था। हम आगे चैप्टर इसका सेकेंड भी देख लेते हैं, सेकेंड का कुछ चैप्टर देखेंगे, फिर आधा जो बच जाएगा सेकेंड चैप्टर का उसे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे। तो चलिए देखते हैं इसका सेकेंड चैप्टर। चैप्टर सेकेंड है व्यापार से साम्राज्य तक कंपनी की सत्ता स्थापित होती है। अर्थात व्यापार से किस तरह साम्राज्य तक कंपनी की सत्ता स्थापित होती है, उससे संबंधित क्वेश्चन है चैप्टर नंबर दो में। तो फर्स्ट क्वेश्चन है चैप्टर दो का, भारत में यूरोपीय व्यापारिक शक्तियों के आगमन का सही क्रम निम्नलिखित में से कौन से हैं? अर्थात भारत में सबसे पहले कौन कौन आया, कौन मतलब विदेशी व्यापारी यूरोप के। तो सबसे पहले आपका पुर्तगाली, डच, फिर आएगा अंग्रेज, फिर फ्रांस। हर फ्रांस से पहले एक और आया था स्पेनिश, सॉरी डेनिश। देख लेते आगे इसका व्याख्या। डेट इसको डेनमार्क की कंपनी आया था।
भारत में यूरोपीय व्यापारी शक्तियों के आगमन का सही क्रम इस प्रकार है। सबसे पहले आता पुर्तगाली, फिर उसके बाद डच, डच के बाद अंग्रेज, फिर डेन, डेनमार्क का, फिर डेनिश, फिर फ्रांसीसी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। पहली बार यूरोप से भारत तक पहुँचने के समुद्री मार्ग का पता वास्को डिगामा डिगामा नामक खोजी यात्री द्वारा लगाया गया था। यह यात्री निम्नलिखित में से किस देश से संबंधित था? तो वास्को डिगामा किस देश से संबंधित था? यह पुर्तगाल से था। वास्को डिगामा एक पुर्तगाली खोजी यात्रा था जिसने यात्री था और इसने चौदह सौ अंठानवे में पहली बार यूरोप से भारत पहुँचने का समुद्री मार्ग खोजा था। क्वेश्चन नंबर तीन देखेंगे। सत्रहवीं शताब्दी के प्रथमार्ध के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो सत्रहवीं शताब्दी के प्रथमार्ध के संदर्भ में प्रथमार्ध में संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, ईस्ट इंडिया कंपनी को पूरब से व्यापार करने का एकाधिकार प्राप्त था। दूसरा कथन, भारत के बने बारीक सूती कपड़े कपड़े और रेशम की यूरोप के बाज़ारों में बहुत अधिक मांग थी। अर्थात जो भारत में बने बारीकी सूती कपड़े थे और रेशम की, वो यूरोप में, यूरोप के जो बाज़ार था उसमें बहुत काफ़ी मांग था। ये कथन सही है। दूसरा कथन। तीसरा देखते हैं, इस समय तक पुर्तगाली भारत के पश्चिमी तट पर अपनी उपस्थिति दर्ज करा चुका था। देख लेते हैं तो उपयुक्त में से क्या हो जाएगा इसका आंसर। इसका हो जाएगा तीनों सही दिया गया, इसका ऑप्शन हो जाएगा डी। देखते हैं, उपर्युक्त तीनों कथन सही है। सन 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी ने इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ प्रथम से चार्टर अर्थात इजाज़तनामा हासिल किया, जिससे कंपनी को पूरब से व्यापार करने का एक एकाधिकार मिल गया। इसका अर्थ था कि इंग्लैंड की कोई और व्यापारिक कंपनी इस इलाके में ईस्ट इंडिया कंपनी से होड़ नहीं कर सकती थी, अर्थात कंपटीशन नहीं कर सकती है व्यापार के क्षेत्र में। लेकिन यह शाही दस्तावेज दूसरी यूरोपीय ताकतों को पूरब के बाज़ारों में आने से नहीं रोक सकता था। इस कालखंड में यूरोप के बाज़ारों में भारत के बने बारीक सूती कपड़े और रेशम की ज़बरदस्त मांग थी। इसके अलावा काली मिर्च, लौंग, इलायची, दालचीनी की भी ज़बरदस्त मांग रहती थी। पुर्तगाली अंग्रेजों से पहले भारत आए और इस समय तक उन्होंने भारत के पश्चिमी तट पर अपनी उपस्थिति दर्ज करा दी थी। वे गोवा में अपना ठिकाना बना चुके थे। क्वेश्चन नंबर चार।
ईस्ट इंडिया कंपनी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, कंपनी ने मुगल अफसरों को रिश्वत देकर कालिकाता गांव को, कालिकाता गांव की जमींदारी खरीदी थी, जो बाद में कलकत्ता बना। दूसरा कथन, कंपनी ने मुगल बादशाह औरंगजेब से फरमान प्राप्त किया। कंपनी ने मुगल बादशाह औरंगजेब से फरमान प्राप्त किया जिसके अनुसार वह वह और कंपनी के अफसर जो निजी तौर पर व्यापार चलाते थे, दोनों बिना शुल्क चुकाए व्यापार कर सकते थे। तो उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? तो उपयुक्त में से जो केवल पहला कथन सही है, दूसरा कथन गलत है। देखते हैं क्यों। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, अर्थात तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, केवल फर्स्ट सही है। चलिए इसका व्याख्या देख लेते हैं। सोलह सौ छियानवे तक सोलह सौ छियानवे तक कंपनी ने अपनी फैक्ट्रियों तथा आसपास बसी आबादी के चारों तरफ किला बनाना शुरू कर दिया था। दो साल बाद उसने मुगल अफसरों को रिश्वत देकर तीन गांव की तीन गांव की जमींदारी भी खरीद ली। इनमें से एक गांव कलकत्ता था, जो बाद में कलकत्ता बना। अतः कथन जो पहला वो सही है। कंपनी ने मुगल बादशाह औरंगजेब को इस बात के लिए तैयार कर लिया कि वह कंपनी को बिना शुल्क चुकाए वह कंपनी को बिना शुल्क चुकाए व्यापार करने का फरमान जारी कर दें। औरंगजेब के इस फरमान से केवल कंपनी को ही शुल्क मुक्त व्यापार का अधिकार था, अर्थात उसमें कोई टैक्स नहीं लगता कंपनी के व्यापार का। लेकिन कंपनी के जो अफसर निजी तौर पर व्यापार चलाते थे उन्हें यह छूट नहीं थी, लेकिन उन्होंने भी शुल्क चुकाने से इनकार कर दिया, जिससे बंगाल में राजस्व वसूली बहुत कम हो गई। अतः कथन जो दूसरा वो गलत है। क्वेश्चन नंबर देखेंगे पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच है, निम्नलिखित में कौन सा बंगाल के नवाबों को सही क्रम है? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा बी, मुर्शिद कुली खां, अलीवर्दी खां, सिराजुद्दौला। चलिए इसका व्याख्या देख लेते हैं। दिए गए नवाबों में सबसे पहले मुर्शिद कुली खां नवाब बना। मुर्शिद कुली खां के बाद अलीवर्दी खां नवाब की गद्दी पर बैठा और सत्रह सौ छप्पन में अलीवर्दी खां की मृत्यु के बाद सिराजुद्दौला बंगाल का नवाब बना। क्वेश्चन नंबर छः देखेंगे। ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के नवाबों के मध्य युद्धों के कारणों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के नवाब के बीच जो युद्ध हुआ था उस उसमें से आ, उसका क्या कारण था, उस उस कथन पर हमें विचार करना है। देखते हैं। आ, पहला कथन है, नवाबों ने कंपनी से व्यापार के अधिकार के बदले में नजराने की मांग की। नवाबों ने कंपनी को सिक्के ढालने का अधिकार तो दिया, परंतु कंपनी की किलाबंदी को रोक दिया। तो उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? तो उपयुक्त में से केवल पहला जो कथन है वो सही है। क्यों सही है देख लेते हैं इसका व्याख्या।
बंगाल के नवाब शक्तिशाली शासक थे। उन्होंने कंपनी को रियायतें देने से मना कर दिया था तथा व्यापार का अधिकार देने के बदले कंपनी से नजराने मांगे। अतः कथन जो पहला वो सही है। उन्होंने कंपनी को सिक्के डालने का अधिकार नहीं दिया और उसकी किलाबंदी को बढ़, बढ़ने से रोक रोक दिया, इसलिए कथन दूसरा है गलत। कंपनी पर धोखाधड़ी का आरोप लगाते हुए उन्होंने दलील दी कि उसकी वजह से बंगाल सरकार की राजस्व वसूली कम होती जा रही है और नवाबों की ताकत कमज़ोर पड़ रही है। आगे देखेंगे, कंपनी नवाब के राज के आंतरिक मामले में टांग अड़ाती थी। साथ ही कंपनी का कहना था कि स्थानीय अधिकारियों की बेतुकी मांगों से कंपनी का व्यापार तबाह हो रहा है। ये टकराव दिनों दिन गंभीर होते गए। अंततः इन टकरावों की परिणति प्लासी की प्लासी की प्रसिद्ध युद्ध के रूप में हुई थी। तो ये सब वजह रहा जिस वजह से लास्ट में जाकर फिर प्लासी का युद्ध होता है। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर सात देखेंगे। प्लासी के युद्ध के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो प्लासी के युद्ध के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला कथन है, इस युद्ध में रॉबर्ट क्लाइव ने कंपनी की सेना का नेतृत्व किया। सिराजुद्दौला के सेनापति मीर जाफर की टुकड़ियों ने इस युद्ध में हिस्सा नहीं लिया और इस युद्ध के बाद सिराजुद्दौला को मार दिया गया तथा मीर जाफर को नवाब बना दिया गया। तो उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है देखते हैं। तो उपयुक्त में से जो आपका तीनों कथन सही दिया गया है, इसका हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा। प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में हुआ। इसमें बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के खिलाफ रॉबर्ट क्लाइव ने कंपनी की आ, कंपनी की सेना का नेतृत्व किया। इस युद्ध में सिराजुद्दौला की हार हुई। सिराजुद्दौला के सेनापतियों में से एक मीर जाफर की टुकड़ियों ने कंपनी का साथ देते हुए इस युद्ध में हिस्सा नहीं लिया, जो कि इसकी हार का बहुत बड़ा कारण भी बना था। और प्लासी की जंग के बाद सिराजुद्दौला को मार दिया गया तथा मीर जाफर को नवाब बना दिया गया। क्वेश्चन नंबर एट देखेंगे। बक्सर के युद्ध बक्सर के युद्ध के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह युद्ध यह युद्ध कंपनी और मीर जाफर के मध्य लड़ा लड़ा गया। दूसरा कथन है, इस युद्ध में कंपनी की जीत के बाद मीर कासिम को मीर कासिम को नवाब बनाया गया। तीसरा कथन, इस युद्ध के बाद अब नवाब को हर महीने पाँच लाख रुपए कंपनी को चुकाना तय हुआ। तो उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? देखिए उपयुक्त में जो ऑप्शन है आपका तीसरा वो सही है। देख लेते हैं। इस युद्ध में कंपनी के जीत के बाद मीर कासिम को नवाब बनाया गया।
केवल हाँ ये हो जाएगा, केवल तीन हो जाएगा, सी ऑप्शन हो जाएगा सी। व्याख्या देखते हैं। बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ में कंपनी और मीर कासिम के मध्य लड़ा गया। तो मीर कासिम के मध्य लड़ा गया जबकि वहाँ पे था मीर जाफर। इस युद्ध में कंपनी की जीत हुई, अतः कथन जो पहला था वो गलत हुआ। और कंपनी की जीत के बाद मीर जाफर को दोबारा नवाब बनाया गया, इसलिए जो दूसरा कथन है वो गलत है। और इस युद्ध के बाद नवाब को हर महीने पाँच लाख रुपए कंपनी को चुकाना तय कर दिया गया, इसलिए कथन जो तीसरा है वो सही है। इस वीडियो में हम लोग यहीं तक रखते हैं। अगले वीडियो में इससे आगे देखेंगे, क्वेश्चन नंबर नौ से आगे देखेंगे जो भी क्वेश्चन है चैप्टर दो का बचा हुआ। ठीक है, वीडियो को ज़्यादा कोशिश रहता लंबा नहीं करने का। हाँ ठीक है दोस्तों, अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।